Good morning students. Today we will do model test paper 1. Part number A, question number A, tick the correct answer. क्या है? Tick the correct answer. Tick the correct answer means क्या होता है कि हमें ऑप्शन दिए होते हैं और हमें करेक्ट पे आंसर करेक्ट आंसर पे टिक करना होता है। First one is largest three digit number is. देखो थ्री डिजिट नंबर है और लार्जेस्ट, एक तो लार्जेस्ट और थ्री डिजिट नंबर हो तो आपको बताना है लार्जेस्ट थ्री डिजिट नंबर। देखो लार्जेस्ट भी यही है और थ्री डिजिट, तो क्या हो जाएगा ये, ये हमारा ये करेक्ट आंसर। तो करेक्ट आंसर क्या होएगा? नाइन थाउजेंड नाइन, क्या होगा? नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन। क्या होगा यहाँ पे? नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन, ठीक है। Next one, place value of five in five thousand two hundred sixty is. Second one हम कर रहे हैं place value of five in five thousand two hundred sixty. Place value five की दे, देखनी है आपको, पता है ना ये वंस डिजिट होती है, ये टेंस और ये हंड्रेड और ये थाउजेंड, ठीक है। अब प्लेस वैल्यू फाइव देखनी है और फाइव किस प्लेस पे? थाउजेंड, मतलब थाउ-, फाइव को किससे मल्टीप्लाई करेंगे हम? थाउजेंड से। फाइव को थाउजेंड से मल्टीप्लाई करोगे तो आंसर इस क्या हो जाएगा? फाइव थाउजेंड। क्या हो जाएगा? Five thousand. नेक्स्ट वन देखिए, third one is what should be added to one hundred one to get one hundred ninety. One hundred one में क्या ऐड करें ताकि मुझे वन हंड्रेड नाइन्टी मिल जाए? क्या ऐड करूँ वन हंड्रेड वन में टू गेट वन हंड्रेड नाइन्टी? तो इन सबको आप ऐड कर कर देखोगे, वन हंड्रेड वन में एटी नाइन आप प्लस करोगे तो वन हंड्रेड नाइन्टी आएगा। देखो वन हंड्रेड वन है, ठीक है, उसमें अगर मैं एटी नाइन प्लस करती हूँ, नाइन और one ten zero one carry, ठीक है, एट और वन नाइन और वन का वन, ठीक है, क्या आ गया? वन हंड्रेड नाइन्टी। और मुझे क्या चाहिए था? वन हंड्रेड नाइन्टी ही चाहिए था। Successor of nine hundred ninety nine, successor में हम वन प्लस करते हैं, नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन में वन प्लस करोगे तो क्या आएगा? वन थाउजेंड। अगर आप नाइन नाइन और नाइन में वन प्लस करोगे तो क्या आएगा? नाइन और one ten zero one carry, nine और one ten zero one carry, nine और वन टेन, तो क्या आएगा? थाउजेंड। क्या आएगा? थाउजेंड। ये देखो ये थाउजेंड आ गया। अब next one, twenty six plus fifty four equal fifty four plus x. यहाँ पे एक्स क्या होगा? देखो आपने सेकेंड क्लास में भी किया था ऐसे ही, twenty six plus fifty four, तो फिफ्टी फोर में हम क्या ऐड करेंगे? फिफ्टी फोर तो यहाँ पे है, तो क्या नहीं है? ट्वेंटी सिक्स, तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा? ट्वेंटी सिक्स। क्या हो जाएगा answer? Twenty six. Twenty six is our answer. ये आपको model test paper page number one hundred thirty one अपनी बुक में फिल करना है। Thank you.